चीन ताइवान के छेत्रे में कर रहा है यूदधव्यास के चीन का साथ देगा भारत चीन के यूदव्यास का बीडियो हम आप दिखाते हैं आपको बता दे कि अमेरका हाउसी स्पीकर नैंसी पॉलिसी ने हाली में ताइवान का दौरा किया था जिसके बाद से चीन और अमेरिका के बीच रिष्टों में तनाव बढ़ गया है चीन ने अमेरिका पर अंतरराष्टेर समझोते का उलंगन करने का आरोप लगाया है साथ ही नैंसी पॉलिसी पर प्रतिवंदवी लगा दिया है का हाउसी स्पीकर के दोरे के बाद से चीन ताइवान के पास लगातार सेन अभ्यास कर रहा है चीन ने पहरे रुटीन अभ्यास बताया लेकिन ताइवान का आरोप है कि उसके सेन अभ्यास के तरीके से लगता है चीन युद्ध की त्यारी कर रहा है अमेरिका ताइवान का सीधे सीधे समर्थन कर रहा है अमेरिका ने ताइवान पर वेजे fighter jet और missile हैं। अमेरिका ने चीन से कहा यदि उसने ताइवान पर किया आकरमण तो उसे हमारे जबाब का भी सामना करना पड़ेगा। वहीं भारत ने ताइवान को लेकर कहा, हम ताइवान में यथा इस्थिती को बदलने के लिए एक तरफा कारवाई से बचने की अपील करते हैं. साथ ही कई अन्य देशों की इतर है भारत भी हाली के घड़ने किरमों से चिंते थे, हम सयम बरतने यथा इस्थिती को बदलने के लिए एक तरफा कारवाई से बचने, तनाव को कम करने और छेतर में सांती और इस्थिरता बनाई रखने के प्रयासों की अपील करते हैं अगर योद्य होता है तो चीन को उठाना पड़ेगा भारी नुकसान इसके चलते भारत ने भी अपना बयान दिया है भारत ने कहा है वैसे तो हम सांती का प्रचार करते हैं यदि हमारे पास मिसायल या किसी भी हत्यार का कोई कचरा भी आता है तो चीन को भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो किरपया इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब जगर फैला दें यदि आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दें और घंटी बज ताकि हमारी हर नोटिफिकेशन हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे धन्यवाद